नमस्कार बच्चों, आज हम exercise 1.3 sets में लास्ट के फोर क्वेश्चंस करेंगे, क्वेश्चन नंबर 6, 7, 8, 9। तो सबसे पहले इसमें आता है यूनिवर्सल सेट क्या होता है। Universal set the largest set on a given paper. किसी कागज़ पर हमने एक बहुत बड़ा सेट लिख दिया, जैसे मान लीजिए यू जिसके अंदर 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 नाम के एलिमेंट्स हैं। सेट ए में 1 2 3 हैं एलिमेंट्स हैं, बी में 4 6 8, सी में 7 8 और डी वैकेंट है, एम्प्टी है। तो हम इस कागज़ पर लिखे हुए जो ये सेट हैं, इसमें हम देख रहे हैं कि जो यू है वो लार्ज है, सबसे बड़ा सेट है। इसके आगे बाकी सारे छोटे-छोटे सेट दिखाई दे रहे हैं, अर्थात सब सेट दिखाई दे रहे हैं। तो सबसे बड़ा सेट जिसके आगे बाकी सभी सबसेट दिखाई देते हों, उस सबसे बड़े सेट को हम यूनिवर्सल सेट कहते हैं। तो यहाँ पर देख रहे हैं हम ए सेट यू का सबसेट है। ए का निर्माण करने के लिए 1 2 3 नाम के एलिमेंट्स की ज़रूरत है, जो यूनिवर्सल सेट उसको उधार दे सकता है बनाने में। तो यू बड़ा सेट हो गया और ए छोटा हो गया। तो कागज़ पर जो सबसे बड़ा लार्जेस्ट सेट होता है वह यूनिवर्सल सेट कहलाता है और बाकी उसके आगे सबसेट कहलाते हैं। तो बी भी सबसेट है, सी भी सबसेट है, डी भी सबसेट, सारे छोटे सेट हैं। तो सबसे बड़े सेट को यूनिवर्सल सेट कहते हैं। आठवें प्रश्न में क्वेश्चन नंबर 8 में ये पूछा गया है कि what universal set would you propose for each of the following. कहता है इनके लिए आप कौन सा यूनिवर्सल सेट बनाना पसंद करेंगे। पहला है set of right triangles. Right triangles का मतलब होता है सभी प्रकार के समकोण त्रिभुजों का सेट। और दूसरा इन्होंने पूछा है सेट ऑफ आइसोसेलेस ट्रायंगल्स, अर्थात समद्विबाहु त्रिभुजों के ट्रायंगल का जो सेट है, इसके लिए भी और समकोण त्रिभुज के सेट के लिए आप यूनिवर्सल सेट कौन सा बनाना पसंद करेंगे, आपकी चॉइस है। तो वैसे मैं आपको बता दूं कि राइट ट्रायंगल का मतलब समकोण त्रिभुज होता है जिसमें एक कोण 90 डिग्री का होता है। आइसोसेलेस ट्रायंगल बोलते हैं समद्विबाहु त्रिभुज जिसमें दो भुजाएं समान होती हैं। और इक्विलैटरल ट्रायंगल समबाहु त्रिभुज होता है, अर्थात जिसमें तीनों भुजाएं समान होती हैं। तो जो यूनिवर्सल सेट, लार्जेस्ट सेट जो हम देना पसंद करेंगे वो होगा यहाँ पर हेयर यूनिवर्सल सेट कौन होगा, set of all triangles in a plane.
तो प्लेन में जो सभी एक समतल में कागज़ पर जितने भी ट्रायंगल्स का एक सेट हम सभी प्रकार के ट्रायंगल्स ले लें तो उसके आगे राइट ट्रायंगल्स का सेट तो छोटा साबित हो जाएगा और ट्रायंगल का सेट सबसे बड़ा हो जाएगा। ऐसे ही आइसोसेलेस ट्रायंगल का जो सेट है, यानी कि समद्विबाहु त्रिभुज का जो सेट है, उसके आगे सभी प्रकार के त्रिभुजों का सेट तो बड़ा सेट माना जाएगा और बड़े सेट को ही हम यूनिवर्सल सेट कह देते हैं। प्रश्न नंबर नौ कहता है कि सेट ए में वन थ्री फाइव है, सेट बी में टू फोर सिक्स नाम के एलिमेंट्स हैं, सेट सी में zero two four six eight नाम के मेंबर्स हैं। तो बताइए कि इन सब के लिए which of the following may be considered as universal set. इन तीनों सेट के लिए जो हमने चार ऑप्शन दिए इनमें से कौन यूनिवर्सल सेट कहलाने लायक होगा। तो पहले भाग में जीरो से लेकर छः एलिमेंट हैं, इसमें फाइव यानी कि एम्प्टी सेट है, खाली कोई भी एलिमेंट नहीं होता इसमें। तीसरा जीरो से लेकर दस तक एलिमेंट्स हैं, मेंबर्स हैं, और चौथा है एक से लेकर आठ तक के एलिमेंट्स। तो हम देख रहे हैं कि इन चारों में जो लार्जेस्ट सेट है, जिसके आगे ये ये छोटे छोटे सेट दिखाने लग, लगेंगे, दिखने लगेंगे और ये सबसे बड़ा सेट हो जाएगा। तो सबसे बड़े सेट को ही तो यूनिवर्सल सेट कहते हैं। तो इन चारों में जो जो जीरो एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस नाम का जो सेट है ये लार्जेस्ट सेट होगा। इसके आगे बाकी सारे ए बी सी छोटे छोटे सेट कहलाएंगे और यह सबसे बड़ा सेट यूनिवर्सल सेट कहलाएगा। तो ये वाला सेट इन तीनों के लिए यूनिवर्सल सेट कहला सकता है। यही बात पूछी गई थी कि चारों में से कौन यूनिवर्सल सेट कहलाने लग सकता है ए बी से दिए गए सेट के लिए। अब आता है subsets of set of real numbers. Real number का मतलब वास्तविक संख्याओं का सबसेट्स यानी छोटे छोटे सेट। अब वास्तविक संख्याएं अनगिनत होती हैं, उनके सबसेट लिखने के बारे में बात चल रही है। तो हमने बोला कि आर क्या है, सेट ऑफ रियल नंबर्स यानी वास्तविक संख्याओं का सेट, जिसमें having rational and irrational number, जिसमें क्या क्या है, जिसमें रैशनल अर्थात परिमेय संख्याएं, इरेशनल अपरिमेय संख्याएं। तो परिमेय संख्या पी बटा क्यू रूप वाली होती हैं, अपरिमेय जिनका वर्गमूल का निशान नहीं हट हट पाता, जो पी बटा क्यू रूप में नहीं लिखी जा सकती। तो रैशनल इरेशनल परिमेय अपरिमेय मिलकर रियल नंबर का सेट बनता है। तो ये एक नंबर लाइन है, संख्या रेखा है, जिस पर हम मोटे मोटा तौर पर देखें zero one two three four five six seven eight minus one minus two minus three, ये सारे इंटीजर्स यानी पूर्णांक दिखाई दे रहे हैं। लेकिन इस नंबर लाइन के ऊपर सारे रियल नंबर्स डेसिमल बिना डेसिमल, दशमलव बिना दशमलव के सारे नंबर्स इस पर मौजूद होते हैं। तो हमने कहा ऐसे ही कि हमने ले लिया एक सेट ए ले लिया, जिसमें कौन है? एक्स नाम का मेंबर है, जो कैसा है? दो और तीन के बीच में पड़ा हुआ रियल नंबर। अब आप यहाँ देखें, दो और तीन के बीच में जो रियल नंबर की संख्या होती है वह अनगिनत होती है। तो ये एक सेट दिया गया है दो और तीन के बीच में, जहाँ एक्स कौन है? एक रियल नंबर है। रियल नंबर दो और तीन के बीच में, दो और तीन के बीच में जो रियल नंबर होते हैं वो अनगिनत होते हैं। तो ये रियल नंबर का एक सबसेट हो गया कि हाँ, दो और तीन के बीच में जितने भी रियल नंबर्स हैं वो पूरे रियल नंबर के सेट से तो छोटा ही है, सबसेट ही बनेगा। तो इसमें हमने क्या किया, ध्यान देने वाली बात है कि यहाँ x का मान दो और तीन के बीच में है, यानी x का मान दो के बराबर नहीं है, तीन के बराबर नहीं है, बल्कि दो और तीन के बीच में है। तो इसके लिए हमने ये राउंड ब्रैकेट जो है, सर्कल ब्रैकेट भी कहते हैं, वो इस्तेमाल की है कि इसमें x का मान दो और तीन के बीच में है, दो और तीन शामिल नहीं है। इस पूरे सबसेट को, ये रियल नंबर का सबसेट है, इसको ओपन इंटरवल बोला जाता है कि जिसमें दो और तीन शामिल नहीं है, बीच के नंबर शामिल हैं। ऐसे ही हमने एक और मर्जी से एक सबसेट लिया जो रियल नंबर का सबसेट है, जिसमें x कौन है, दो और तीन के बीच में है और x का मान दो और तीन के बराबर भी है। तो ये वे सारे रियल नंबर जो दो और तीन के बीच में भी हैं और दो और तीन शामिल भी है। तो जब x दो और तीन के बराबर भी होगा, जब x दो के बराबर होगा तो उसको ये स्क्वायर ब्रैकेट दी जाएगी और तीन भी शामिल है, x का मान तीन भी, तो इसको स्क्वायर ब्रैकेट दी जाएगी। यानी कि x का जो मान शामिल है उसको स्क्वायर ब्रैकेट दी जाती है। ऊपर के एग्जाम्पल में x का मान दो के बराबर नहीं था तो दो के लिए राउंड ब्रैकेट ली गई थी, शामिल नहीं था। तीन शामिल नहीं था, राउंड ब्रैकेट ले ली। जो शामिल हो जाए वह x का मान, तो उसके लिए स्क्वायर ब्रैकेट हो जाती है। तो इसको दोनों ही स्क्वायर ब्रैकेट हैं, तो ये रियल नंबर का इस सबसेट को हम क्लोज इंटरवल बोलते हैं। फिर आया x का मान दो और तीन के बीच में और x का मान तीन के बराबर, तो क्योंकि x का मान दो के बराबर तो है नहीं तो राउंड ब्रैकेट दे दी, तीन के बराबर है तो स्क्वायर ब्रैकेट दे दी, और बीच के सभी मान तो x के हैं ही। तो ये r का सबसेट होगा। इसको सेमी ओपन इंटरवल कह देंगे क्योंकि आधा ओपन है, x का मान दो के बराबर है, तीन के बराबर, सॉरी दो के बराबर नहीं है, तीन के बराबर है। तो जब दोनों के ही बराबर ना हो तो ओपन इंटरवल, दोनों के बराबर हो जाए तो क्लोज इंटरवल, और दो के बराबर नहीं है तो सेमी ओपन, आधा ओपन इंटरवल कह दिया। ये सारे सबसेट्स हैं रियल नंबर के। फिर हमने ले लिया x का मान दो और तीन के बीच में है, x एक रियल नंबर और दो के बराबर भी है, तो दो और तीन के बीच में ले लिया, लेकिन x का मान दो के बराबर है, जिसके बराबर है उसको स्क्वायर ब्रैकेट दे देते हैं, जिसके बराबर नहीं होता उसको राउंड ब्रैकेट दे देते हैं। तो ये शुरू वाला दो हमने देखा कि दो के बराबर भी है, और ये तो क्लोज इंटरवल वाला ही ब्रैकेट था, स्क्वायर ब्रैकेट, तो इसको सेमी क्लोज इंटरवल का नाम दे दिया। फिर एक सबसेट आया जिसमें केवल दो और तीन, अब देखिए करली ब्रैकेट लेते हैं तो इसमें केवल x का मान केवल दो और तीन है, बीच के मान शामिल नहीं है, तो ये भी रियल नंबर का सबसेट है।
लेकिन लिखने में फ़र्क क्या है? अगर हमने लिख दिया कि दो तीन, ये सब सेट है रियल नंबर का, तो इसमें x का मान दो और तीन के बीच में होगा। दो और तीन के बीच के सारे मान होंगे, दो और तीन शामिल नहीं है, इसको ओपन इंटरवल कहते हैं। ऐसे ही अगर हमने लिख दिया ऐसे दो और तीन, तो इसका मतलब x का मान दो और तीन के बीच के सारे मान तो हैं ही, ये रियल नंबर का सबसेट है। X का मान x का मान जीरो मतलब दो और तीन के बीच तो सारे हैं ही और दो और तीन भी शामिल है, इसको बोलते हैं क्लोज इंटरवल। फिर x का मान मान लीजिए हमने ऐसे लिख दिया, ये भी रियल नंबर का सबसेट है, तो इसका अर्थ है कि x का मान दो और तीन के बीच में तो है ही, जो कि अनगिनत मान हो गए, लेकिन x का मान दो के बराबर नहीं है, दो के बराबर नहीं है, तीन के बराबर है। जिसके बराबर होता है उसको स्क्वायर ब्रैकेट देते हैं, जिसके बराबर नहीं होता उसको राउंड ब्रैकेट देते हैं। तो इस, इसको शुरू वाला निशान देख लिया, दो के बराबर नहीं है, ये ओपन इंटरवल का ही निशान था, तो इसको आधा ओपन, सेमी ओपन इंटरवल कह दिया। ऐसे ही फिर आ गया कि हमने लिख दिया दो तीन, ये भी रियल नंबर का सबसेट है। इसका अर्थ है कि x का मान दो और तीन के बराबर तो है, लेकिन दो के बराबर है, तीन के बराबर नहीं है। बीच के सारे मान तो आएंगे ही आएंगे, लेकिन शुरू और आखिर के आएंगे कि नहीं, शुरू का मान आ जाएगा x का, लास्ट का नहीं आएगा। तो ये जो अंक शामिल हो जाए उसको क्लोज ब्रैकेट दे देते हैं, स्क्वायर ब्रैकेट दे देते हैं, जो शामिल नहीं होता उसको राउंड ब्रैकेट दे देते हैं। बीच के सारे मान तो शामिल किए गए हैं, तो इसको बोलते हैं सेमी क्लोज्ड इंटरवल। तो रियल नंबर के जो भी सबसेट हैं वो बहुत सारे मान एक साथ लिए जाते हैं लगातार, तो वो सेमी मतलब इंटरवल कहलाते हैं। फिर एक केवल बच गया दो तीन, यहाँ करली ब्रैकेट आ गई है, तो ये भी रियल नंबर का सबसेट, लेकिन यहाँ x का मान बीच वाले मान सारे गायब हो गए, यहाँ x का मान केवल दो है और x का मान तीन है, बीच वाले मान सारे गायब हो गए। तो केवल ब्रैकेट बदल देने से मीनिंग चेंज हो जाता है। स्क्वायर ब्रैकेट का मतलब वह मान शामिल है, राउंड ब्रैकेट का मतलब शामिल नहीं है, और दोनों ही करली ब्रैकेट ले लें तो बीच वाले सारे मान गायब हो जाते हैं, केवल दो और तीन शामिल होगा। तो सवाल नंबर छः में यही पूछा गया है कि बताइए, इसको आपको इंटरवल के रूप में व्यक्त करना है कि ये एक सबसेट है रियल नंबर का, इसको इंटरवल के रूप में लिखना है। तो x का मान माइनस चार और छः के बीच में है और छः के बराबर है, तो माइनस चार कोमा छः लिख के माइनस चार के बराबर नहीं है तो राउंड ब्रैकेट दे दी, और छः के बराबर है तो स्क्वायर ब्रैकेट दे दी। जिसके बराबर हो उसको स्क्वायर ब्रैकेट दे दो, जिसके बराबर ना हो उसको राउंड ब्रैकेट दे देते हैं।
फिर इसमें इसको इंटरवल के रूप में व्यक्त करना है। X का मान माइनस बारह और माइनस दस के बीच में है लगातार तो हमने माइनस बारह कोमा माइनस दस तो ले लिया। X का मान माइनस बारह के बराबर नहीं है तो राउंड ब्रैकेट दे दी। माइनस दस के बराबर नहीं है, उसको भी राउंड ब्रैकेट दे दी। तो ये ओपन इंटरवल बन गया, ये सेमी ओपन आधा ओपन बन गया। अब x का मान ज़ीरो और सात के बीच में इंटरवल के रूप में लिखना है तो ज़ीरो के बराबर है, सात के बराबर नहीं है, बीच में कोमा लगा दिया। जिसके बराबर हो उसको स्क्वायर ब्रैकेट दे देते हैं, जिसके बराबर नहीं हो उसको राउंड ब्रैकेट दे देते हैं। तो हमने इसको सेमी क्लोज इंटरवल बोल दिया। यहाँ पर स्क्वायर ब्रैकेट शुरू में है तो सेमी क्लोज्ड और शुरू में राउंड ब्रैकेट है तो सेमी ओपन, दोनों ही राउंड ब्रैकेट हैं तो ओपन इंटरवल, और जैसे अब ये है दोनों स्क्वायर ब्रैकेट हो तो क्लोज इंटरवल बोलते हैं। ये सारे रियल नंबर के सबसेट होते हैं। तो यहाँ x का मान तीन और चार के बीच में तो है ही, तीन और चार के बराबर भी है। तो तीन के बराबर है तो स्क्वायर ब्रैकेट दे दिया, चार के बराबर है तो स्क्वायर ब्रैकेट दे दिया, जिसके बराबर ना हो उसको राउंड ब्रैकेट, जिसके बराबर हो उसको स्क्वायर ब्रैकेट दे देते हैं। तो यहाँ तीन और चार के बराबर भी है तो इसको तीन को भी स्क्वायर ब्रैकेट, चार को भी स्क्वायर ब्रैकेट दे दिया। फिर आया सातवां प्रश्न है, उल्टा है, इंटरवल दे रखे हैं, सेट बिल्डर फॉर्म में व्यक्त करना है। तो ये ओपन इंटरवल है जहां x का मान माइनस तीन और जीरो के बीच में तो है, माइनस तीन के बराबर नहीं है, जीरो के बराबर नहीं है, तो इसको इंटरवल सेट बिल्डर फॉर्म में लिखा कि ये क्या है, x such that x real number का मेंबर है और x minus तीन और जीरो के बीच में शामिल है, माइनस तीन और जीरो के बराबर तो नहीं है। ऐसे ही छः और बारह के बीच में है, लेकिन छः और बारह के बराबर भी है तो बराबर के निशान मिल गए। यहाँ छः के बराबर नहीं है, बारह के बराबर है, तो छः और बारह के बीच में लिख के बारह को बराबर का निशान मिल गया। यहाँ माइनस तेईस और पाँच के बीच में है x, तो सेट बिल्डर फॉर्म में इसको लिखा तो माइनस तेईस के बराबर है तो उसको बराबर का निशान दे दिया, और पाँच के बराबर नहीं है तो बराबर का निशान नहीं दिया। माइनस तेईस और पाँच के बीच के सभी मान आ गए जिसमें माइनस तेईस के बराबर भी है। यहाँ बारह के बराबर है, छः और बारह के बीच के मान, यहाँ छः और बारह के बीच के मान और छः और बारह भी शामिल। यहाँ माइनस तीन और जीरो के बीच के मान, माइनस तीन और जीरो शामिल नहीं। तो ये हमने रियल नंबर के सबसेट की बात की है और इस प्रकार से ये प्रश्नावली exercise 1.3 पूरा हो जाती है। अगली एक्सरसाइज के बारे में अगले वीडियो लेक्चर में बात करेंगे।